नमस्ते दोस्तों, मैं हूं अमित कुमार और आप देख रहे हैं amit three mountain YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे पोस्ट ऑफिस की saving account का interest calculation कैसे होता है। यदि आप पूरी वीडियो देखते हैं तो आप भी घर बैठे ही सीख पाएंगे पोस्ट ऑफिस की saving account यानी बचत खाते का interest calculation कैसे होता है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं।
सबसे पहले जानते हैं post office SB interest का calculation कैसे होता है और इसके रूल्स क्या हैं। Post office saving accounts interest का calculation हर महीने के 10 तारीख से लेकर महीने के अंतिम तारीख के बीच सबसे कम अमाउंट यानी सबसे कम बैलेंस पर होता है। एक एग्जाम्पल से सीख लेते हैं कि हर महीने की मिनिमम बैलेंस आप कैसे चेक करेंगे।
जैसे आप देखिए, हमारे पास एक पोस्ट ऑफिस की saving account की एक प्रति है। आप देखिए, इसमें सातवें महीने में कुल दो ट्रांजैक्शंस हुए हैं, एक नौ सात दो हज़ार आठ को और दूसरा इक्कीस सात दो हज़ार आठ को। तो हमें 10 तारीख के बाद के ट्रांजैक्शंस देखने हैं। तो यहाँ पर देखिए, आपको एक ही ट्रांजैक्शंस मिलता है, वो है इक्कीस सात दो हज़ार आठ को, जिसमें बैलेंस है एक हज़ार छः सौ पैंसठ रुपया। ये हमारा मिनिमम बैलेंस हो गया। उसी तरह हम देखते हैं दूसरे प्रति में आपको नवंबर महीने में यानी ग्यारहवें महीने में आपको तीन ट्रांजैक्शंस दिखते हैं, एक 10 तारीख को हुआ है, एक 22 तारीख को और एक 24 तारीख को। तो 10 तारीख से लेकर अंतिम महीने तक हमको देखना है, तो 10 तारीख से लेकर 24 तारीख तक आपको जो मिनिमम बैलेंस वह दिख जाएगा वो है तीन हज़ार आठ सौ पैंसठ रुपये, जो कि चौबीस ग्यारह दो हज़ार आठ का बैलेंस है। तो ये आपका मिनिमम बैलेंस हो गया। अब आपको जितने महीने का interest का calculation करना है उस सभी महीने के मिनिमम बैलेंस को आप लिख लें।
पोस्ट ऑफिस की saving account interest का calculation करने के लिए एक फॉर्मूला है। फॉर्मूला चलिए जानते हैं, वो है ibb गुना रेट ऑफ interest यानी जो saving account का interest है भागा बारह गुना एक सौ। तो ये देख लीजिए हमारा ये फॉर्मूला है। अब इसमें जो आपको रेट ऑफ interest तो आपको पता है, लेकिन ibb आपको पता नहीं है। ibb वो होता है, आप जितने भी महीने के मिनिमम बैलेंस को लिखेंगे उन सभी को आप जोड़ देंगे तो वो आपका ibb यानी
interest बियरिंग बैलेंस हो जाएगा।
दोस्तों एक उदाहरण से समझते हैं, जैसे हमारा एक साल का मिनिमम बैलेंस हो गया, हम ibb निकाल लेते हैं, हमारा ibb हो जाता है दो लाख तिरसठ हज़ार। अब हम इसे फॉर्मूला पर बिठाते हैं, दो लाख तिरसठ हज़ार गुना सेविंग interest यानी चार प्रतिशत, उसे हम भागा देंगे बारह गुना एक सौ, तो हमारा निकलता है interest आठ सौ छिहत्तर रुपये छियासठ पैसे। चूँकि पचास पैसे से यदि ऊपर होता है तो हम राउंड फिगर में आठ सौ सतहत्तर रुपये ही लिखेंगे। दोस्तों पोस्ट ऑफिस की इस saving account का interest हर साल के मार्च महीने में ही calculation होता है। चूँकि interest का calculation सिस्टम द्वारा जनरेट होता है, लेकिन फिर भी मैंने आपको मैनुअल interest कैसे किया जाता है वो मैंने बताया है।
I hope दोस्तों आज की वीडियो आप सभी को अच्छी लगी। यदि अच्छी लगी तो लाइक करें और इसी तरह की वीडियो हमेशा पाने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं। मिलते हैं फिर से एक नई वीडियो के साथ। आज की वीडियो देखने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद।